नमस्कार किसान भाईयों, किसान भाईयों, यदि आप अपनी गियों की फसल में खरपतवारों से परेशान हैं, जी हैं किसान भाईयों, यदि आपकी गियों की फसल में चोड़ी वा सक्री पत्ती के प्रकार के खरपतवार हैं, तो किसान भाईयों, आप UPL कम्पनी की वेस्त वेस्टा हर्वि साइड का छिड़काओ कर सकते हैं जियां किसान भाईयों आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आपको UPL कमपड़ी की वेस्टा हर्वि साइड की वारे में complete जानकारी देंगे इसके छिड़काओं से हमारी गियों की फसल में क्या बेनेफिट देखनी को मिलते हैं और हमें कितने दिनों पर, कितनी खर-पतवार की पती के आने पर इसका च्छड़काओं करना चाहिए, किया इसका डोश है, Mode of Action के बारे में, आज हम इस वीडियो के बारे में जानेंगे, तो किसान भाईयों आईए वीडियो को शुरू करते हैं किसान भाईयों सबसे पहले बात करते हैं वेस्टा हर्विसाइड है क्या तो यह एक post emergent broad spectrum selective हर्विसाइड है किसान भाईयों इसके technical के बारे में जान लेते हैं तो इसमें दो technical का combination हमें देखने को मिलता है किसान भाईयों वेस्टा हर्विसाइड का जो काम है चोड़ी एवं सक्री पत्ती को यह खतम करता है हमारी जो ग्यों की फसल होती है उसमें चोड़ी वा सक्री पत्ती के जो खर्पत्वार होते हैं जैसे की घास जाती के जो खर्पत्वार होते हैं वो यह खतम करता है गुली डंडा जंगली चुलाई जैसी खर्पतवारों को यह आसानी से नियंतरित करता है किसान भाईयों जैसी कीस में दो टेक्निकल का कॉम्बिनेशन है तो वहीं इसका जो मोडो पेक्सन है मैटसल्फिरों का जो काम होता है वह चोणी पत्ती को नियंतरित करता है वहीं क्लोडिनाफोब प्रपाइजल सर्फेक्टेंड जो होता है वह घास जाती के खर्पतवार जो होते हैं उनको नियंतरित करता है इसके साथ साथ गुली डंडा और जंगली चुलाई जैसी खर्पतवारों को नियंतरित करता है किसान भाईयों आप वेस्टा हर्विसाइड का जो छड़काओ है यानि कि सही जो समय है आप इसका छड़काओ 35 से 40 दिन के भीतर आप इसका छड़काओ कर सकते हैं और यदि 3-4 पत्ती के आने पर आपकी गियों की फसल में यदि खर्पतवार की 3-4 पत्ती आपको दिखने लगे तब आप वेस्टा हर्विसाइड का छड़काओ कर सकते हैं किसान भाईयों यदि इसके रिजल्ट टाइम की बात करें तो 7-10 दिन के भीतर आपके छड़काओ के बाद 7-10 दिन के बाद आपको इसके रिजल्ट देखने को मिल जाते हैं किसां भाईवों, यदि हम बात करते हैं इसके डोज के बारे में, तो 110 ग्राम प्रती एकड़ आप इसका छलकाओ करवा सकते हैं, लेकिन किसां भाईवों, एक साफधानी जरूर रखें, जब भी आप इसका छलकाओ करवाते हैं, खेत में बरावर No.M.मात्रा में नमी बना कर जरूर रखें किसान भाईयों बात करते हैं इसके बेनेफिट के बारे में इसके छलकाओं से हमारी यहों के फसल को बेनेफिट क्या होते हैं तो किसान भाईयों यहां चोड़ी पत्ती के साथ सक्री पत्ती दोनों को एक साथ नियंदत कर लेता है किसान भाईयों बात करते हैं ब्राइस के बारे में तो 160 ग्राम की जो ब्राइस का पेकिंग की साइज है वो 400 से 500 रुपे की बीचे में हमें देखने को मिलती है तो किसान भाई हो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही मिलते हैं अंगली वीडियो में धन्यवाद